यूही चला चला ही यूही चला चला ही कितनी हसीन है ये दुनिया मेरे चेरे पर इतनी बड़ी स्माइल करीजन ये है कि मैं पहुँच गए हूँ फाइनली नेबली ट्रेक तो यहां पहुंचने के लिए वैठी सुभर साडे पांच बजे और बाहन निकल के पता लगा कि दिन तो साडे पांच बजे हो जाता है साडे आट बजए नहीं जब यहां पर पहुंच कि इतने सारे लोगों को देखा तो लगा कि यहां पर कुछ तो जरूर बात होगी, तब ही इतने सारे लोग से बाउट क्या है, अराउंड फिफ्टीन हंडर्ड तू तू थाउजन पीपर होगा है, यहां पर इतनी बड़ी लाइन इसलिए लगी है, क सब्सक्राइब कराता है, हम दोरों दो सब्सक्राइब के खाली पेट चलेगे, यहां पर यहां पर हमें मिल रहा था ग्लुकोस वाला पानी जिस्टा में फुल पावर एनर्जी मिल गई, कि हम ट्रेक कर पाएं, यहां पावर यहां पर यहां पर आपके बन में सबसे पला सवाल के आरहा होगा, कि दिद वी पेएनिधिंधिंग पर इट? No, we did not pay anything for it and you don't need to, it's totally sponsored from forest department, t-shirts, cap and everything included in it. 3, 2, 1 I want to jump, fall, fall and fall, but I don't want to stop. This is my first track of my life, it's 10 km. We both have done it before and it's very beautiful. 6 months ago, we came here for the first time. You don't know, I don't know. There was no human here for 6 months, no one was there for the channel. I'm looking forward to it. We will have to know that we have to make a map here and put it back. This is the last 6 months later, when we were in the station, we started around 1 month. सब्सक्राइब करें तो यह त्रक अवेलेबल रहता है औक्टूबर से लेके मार्च तक के लिए वह भी महीने में सिर्फ एक दिन के लिए ओपन होता है लेकिन अच्छी बात है यह सिर्फ वीकेंड पे हो चुट्टी वाले दिन ओपन होते हैं जैसे आज दो अक्टूबर लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है जहां से आप अपना ट्रेक बुक कर सकते हो ग्लूकोज वाले पाने की फैसलिटी जैसे स्टार्टिंग पॉइंट पे थी वैसे दो किलोमेटर के बाद भी थी अर्रेंजमेंट वाइस आइल गिब देम 11 on 10 अर्ण बूंद खरके उच्पेल किलना तेरा और मुझे में मुझे से साधा होना तेरा जो तेरे संग लागी वी इत्म है करू बार बार तेरा नम ले के रब सहमा की यही दुआ थोड़ी दर बाद फिर हमें मिल ग्लूकोज वाला पानी और सबसे अच्छी बात यह थी कि इनके पास एंबुलेंस की अवेलिबलिटी भी थी यहां बर बहुत सारे बच्चे और बूड़े थे तो अगर किसी की दबध खराब हो जाती है तो इनके बास हर एक अरेंजमेंट था जितना हम सोच सकते हैं उससे भी अच्छा अरेंजमेंट था व्यूज बहुत अच्छे थे कही जगा पर पाने रुका होँए था पेड़ बहुत सुंदर थे पहाड भी दिख रहे थे पक्षों के आवाज भी सुन रहे थी एवरीटिंग वो सो ब्यूटिफुल हर जगा गार्ट बैठ होए थे तो गाइड अस मार्किंग भी क्यूवी थी और रस्ता भी बहुत अच्छे से बनाया हुआ था कि किसी का पैर ना फिचले मैं तो बहुत थकी थी तो इसलिए मैं पीचे-पीचे जा रही थी ये लोग आगे-आगे जा रहे थे यहां पर आके मुझे पते लगा कि जाला भी अस्थर्टिक लग सकता है फिर न देख लिया तो बी ओनेस्ट मुझे यहां पर इतना कुछ ज्यादा दिखाने क्यूंकि जतने लोग यहां पर शोर मचा रहे थे तो क्या ही दिखना था बट जो वाच टाउर्स बने होए थे उनसे द व्यू वास अमेजिंग लगी निरा था कि मैं चुन्डिकर के आसपास खड़ी हूं कहीं क्या अचल्ड़ वास अवर ऐब दो आपनी मन का बतन मैं पहल आपकर हैं जो मैंनेजी लेव्या दिखा ह्यास अरफ दोड़ दिखिए जिले कुछ आपकर बच्टर वहां हैं पनी मन का बतना प्ला जावर कि नित फिर वी वास निक थाश्य के इस अच्चिए वंकर वास व मैं डबा पेला लोंगा इसे कई बंदे देखिए जिनने जेदे बच्छाने किन्हें बच्छाने कंप्रीट कर ली किन्हें लोकाने और भव्या फेर जारी है लें तो तो उन्हें साथ है लास्ट ब्लोग है एस बस तो नहीं से खांदे मिलांगे थैंक यू सर यहां बे पाजा और बनाना और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब सब कुछ कर दो जल्दी से और बाकी सारे व्लोग्स देख लो जो नहीं देखे हैं